To my channel Aaprisrivastava. जैसा कि डेली स्कूल होमवर्क आप इस चैनल पर देख सकते हैं, तो आज का होमवर्क स्टार्ट करते हैं। तो आज क्लास LKG के बच्चों को हम देंगे अक्षरों को जोड़कर लिखो। जैसा कि हम बच्चों को एग्जामिनेशंस की प्रिपरेशन करा रहे हैं, तो वही चीज़ें हम बच्चों को रिवीजन में दे रहे हैं जो चीज़ें एग्जामिनेशन में बच्चों को आएंगी। तो जैसा कि मैंने पोर्शन अपलोड किया हुआ है, तो जो मॉम्स भी मेरे से इस चैनल पर जुड़ी हुई हैं वो उस आपने भी देख, वीडियो देखी होगी और वीडियो देख करके आपको पता लगा होगा कि वही सब चीज़ें मैं रिवीजन करा रही हूँ जो एग्जामिनेशन में आने वाली हैं। तो चलिए आज का होमवर्क स्टार्ट करते हैं। तो अक्षरों को जोड़कर लिखने के लिए ये वाला भी आएगा, तो अक्षरों को जोड़कर लिखने के लिए भी हमको बच्चों को प्रैक्टिस करानी होगी। तो ख प्लस र प्लस र तो ल, तो क्या राइट करेगा बच्चा? ख र ल, खरल। क्या राइट करना है? ख र ल, खरल। इसी तरह से भवन, कप, इनको जोड़ करके बच्चों को राइट करना है। पवन, वन, रथ, गगन, नमक, कमल, छत, दस। तो आज जोड़ करके बच्चे इसे राइट करेंगे और उनके प्रैक्टिस में हमें लाना है कि अगर उनको कोई भी ये सब चीज़ें ऐसे दी जाएंगी तो बेटा एग्जाम में जब आपको इस तरह से दिया जाएगा तो आपको इस तरह से राइट करना है, इसको जोड़ करके लिखना है। The next subject is next subject है मैथ। मैथ में आज बच्चों को देंगे what comes before. जैसा कि हम आफ्टर एंड बिटवीन की बहुत अच्छी तरह से प्रैक्टिस करा चुके हैं, तो अब हम बच्चों को बिफोर की प्रैक्टिस कराएंगे। तो बिफोर में मैंने आज दिया हुआ है वन से लेकर हंड्रेड तक के नंबर में मैं आफ्टर, बिफोर, बिटवीन की प्रैक्टिस करा रही हूँ। तो आज मैंने दिया हुआ है nine before, seventeen before, twenty five before, thirty before, fifty before, twenty nine before, seventy six before, thirty one before, fifty one before, eighty-eight before, seventy-six before, seventy-nine before, eighty-one before, sixty before, ninety-six before, forty-four before, thirty-eight before and twelve before। तो ये सब बिफोर है और आप मॉम्स को आज बच्चों को बिफोर की प्रैक्टिस करानी है। The next subject is next subject है English. English में बच्चों को मैच वर्ड्स टू वर्ड्स आज हम देंगे बच्चों को मैच करने के लिए। तो यहाँ पर मैंने मैच करने के लिए दिया हुआ है, तो यहाँ पर star, cat, bell, well, rat, tub, bus, cup, pin. Now आप इस तरह से इसको ऊपर नीचे राइट कर देंगे, then बच्चे को फाइंड आउट करके उसे मैच करना होगा। जैसे here is star, so here where is star, here is star, so star to star match करना होगा बच्चों को, just like this. Now the next subject, तो क्लास LKG के बच्चों का होमवर्क डन हो, होमवर्क नोट कर चुके होंगे आप लोग। अब हम क्लास U.K.G के बच्चों का होमवर्क नोट करेंगे। तो आज हम क्लास U.K.G के बच्चों को कराने वाले हैं अपोजिट्स। सो अपोजिट्स मीन्स होता है विलोम शब्द। अपोजिट्स, अपोजिट मीन्स होता है विलोम, मतलब कि किसी भी शब्द का उल्टा।
तो यहाँ पर मैंने दिया हुआ है fat, F A T fat. Fat means होता है मोटा और T H I N thin means होता है पतला। तो यहाँ पर फैट को देखकर फैट राइट करेगी, थिन को देखकर थिन राइट करेगी। तो ये प्रैक्टिस हमें लर्न करा के बच्चों को राइट कराना है अभी, लेकिन टुडे हम इसे देख के बच्चे राइट करेंगे और फिर जब देख करके उन्हें अच्छी तरह से लर्न हो जाएगा देन विदाउट लुकिंग हम बच्चों को ये होमवर्क में कराएंगे। इसी तरह से hot, H O T hot, hot means गर्म, C O L D cold, cold means ठंडा, हैप्पी मीन्स खुश, सैड मीन्स दुख, टॉल मीन्स लंबा, शॉर्ट मीन्स छोटा, बिग मीन्स बड़ा, स्मॉल मीन्स छोटा, डर्टी मीन्स गंदा, क्लीन मीन्स साफ, डे मीन्स दिन, नाइट मीन्स रात, एम्प्टी मीन्स खाली और फुल मीन्स भरा हुआ। सो आई होप आप अंडरस्टूड हो गए होंगे कि अपोजिट्स मीन्स क्या होता है, किसी भी शब्द का उल्टा बता, उल्टा। तो यहाँ पर ये हुआ है फैट का थिन, हॉट का कोल्ड, हैप्पी का सैड, टॉल का शॉर्ट, बिग का स्मॉल। आप बच्चों को हिंदी भी एक्सप्लेन करेंगे तो थोड़ा इजी हो जाता है बच्चों को समझने में। और प्रैक्टिकली जब मैंने तो आपको हमेशा बताया है कि अगर आप कोई चीज़ बच्चों को एक्सप्लेन कर रहे हैं तो प्रैक्टिकली जो चीज़ें आप बताएंगे वो बहुत ईजी हो जाता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल ले लीजिए, here is a big pencil और here is a small pencil. So ये बिग है और ये स्मॉल है। तो बहुत सारी चीज़ें आप प्रैक्टिकली बच्चों को जब दिखा करके इसको चीज़ को लर्न कराएंगी तो बहुत जल्दी उसे लर्न हो जाएगा और उसके माइंड में आ जाएगा, रटनू नहीं रहेगा कि हाँ इसका ये होता है ये होता है मम्मा बताइए। लेकिन अगर उसको एकदम समझ में आ जाएगी जिस तरह से प्रैक्टिकली आप बताएंगी, देखो मम्मा फैट है और आप थिन हो ना, जैसे बहुत सारी चीज़ें हैं, हॉट मिल्क होता है, कोल्ड कोई चीज़ आइसक्रीम लेकर देखो कोल्ड आइसक्रीम है, ये देखो हॉट मिल्क है। सो इस तरह से जब आप प्रैक्टिकली बताएंगे बच्चे को तो बहुत ही ईजी हो जाएगा उसे समझने में और जल्दी से जल्दी लर्न भी हो जाएगा। तो ये मैं अपनी डॉटर पे अप्लाई करती हूँ, तो आप भी चाहे तो ये कर सकते हैं। Then next subject is, next subject है हिंदी। हिंदी में आज हम बच्चों को जैसे कि आ की मात्रा का रिवीजन करा रहे हैं, तो आ की मात्रा से ही रिलेटेड मैंने वर्कशीट्स में की है। तो चित्रों को पहचान करके उनके नाम लिखिए। तो यहाँ मैंने कुछ पिक्चर्स दी हैं कि उसे वो रिकोनाइज करके कैसे राइट करना है वो उसके लिए आसानी हो समझने में। तो यहाँ आम की पिक्चर बनाइए तो आम को रिकोनाइज करके आम राइट करेगी, घड़ा की पिक्चर बनाइए तो घड़ा को रिकोनाइज करके घड़ा राइट करेगी, माला की पिक्चर में की है तो माला को रिकोनाइज करके माला राइट करेगी, बादल की पिक्चर में की है तो बादल, चरखा, गाजर, ताला, तबला और पाठशाला। तो ये अपने आप आ की मात्रा से सारे ये पिक्चर्स दी हुई हैं, उसे रिकोनाइज करके बच्चे को राइट करना है। Then next subject is, next subject math है। तो मैथ में आज हम बच्चों को टू एंड थ्री के टेबल की प्रैक्टिस कराएंगे बिकॉज हमारे पास टाइम कम है और रिवीजन जल्दी जल्दी कराना है सारा।
सो, टू का टेबल यहाँ पर जैसे टू वन जा टू, तो इसी लाइन के बॉक्स में मैंने ये लाइन लेफ्ट की हुई है, ये देखिए एज यू कैन सी इसी लाइन में बच्चे को राइट करना होगा। जैसे कि टू वन जा टू मम्मा ने राइट किया है तो इसी लाइन में टू वन जा टू राइट करना है, टू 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 जा टू फोर राइट करना है मम्मा ने तो टू टू जा फोर इस लाइन में राइट करना है। सो इन दिस टाइप आपको ये मेक करके वर्कशीट्स देनी है। आज बच्चे उसे देख करके राइट करेंगे, फिर हम धीरे धीरे इसको लर्न करा के बस विदाउट लुकिंग टू और थ्री का टेबल देंगे जो बच्चों को विदाउट लुकिंग अपने आप राइट करना होगा। सो, टू से लेके ट्वेंटी तक आ, आप ये टेबल देंगे, टू टेन जा ट्वेंटी, इसे देख करके राइट करना है बच्चे को। एज यू कैन सी थ्री का और टू का टेबल, सो नोट डाउन कर लीजिए आप। आई होप आपने होमवर्क नोट कर लिया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और प्लीज़ लाइक किया कीजिए वीडियो को, तो इससे मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है और वर्क करने में मज़ा भी आता है कि बच्चों को, आप लोगों को मेरा होमवर्क पसंद आ रहा है और आपके बच्चों के लिए बहुत बेनिफिट हो रहा है। So I feel very good now.